हेलो फ्रेंट्स वैलकम टू इंडिन रिलवेज फैन क्लब अज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ट्रेन 18 और ट्रेन 20 के बारे में इन में क्या फीचर्स हैं जो इने वर्ल्ड क्लास ट्रेंगे और के स्पेसिविकेशन क्या है और निका इंटीर कैसा होगा हम इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आप सभी लोग सोच रहे होंगे कि इसका नाम train 18 क्यों रखा गया है इसे train 18 इसलिए कहा गया है क्योंकि इसे जून से अगस्ट 2018 में ही लॉंच किया जाएग train 18 की manufacturing ICF चने में स्टार्ट हो चुकी है और उमीद की जाती है कि यह जून तक complete हो जाएगी यह भारत की पहली ऐसी train है जो कि self-propelled होगी यानि कि इसमें locomotive की आफशक्ता नहीं होगी bogeys की design यूरोप दोरा ली गई है पर manufacturing इसकी हिंडिया में ही होगी एक coach की कीमत लगभग 6.5 क्रोर होगी जो कि पुराने हमारे LHB coaches के comparison में काफी जादा है train 18 एक day train होगी जो कि completely chair car होगी इसे शताबदी को replace करने के लिए बनाया गया है train 16 coaches की होगी जिसमें से 8 coachों में traction motors लगी होगी हर coach में 4 motor मतलब total 32 motors train में होगी इस वज़े से train की acceleration और de-acceleration काफी अच्छी होगी train का pick up काफी fast होगा और train आसानी से रुख भी जाएगी high speed में train में separate loco की जरुत नहीं होगी और इसको reverse करना भी काफी आसान होगा driver उतर के दुसरे end में आ जाएगा train को वहाँ से start किया जा सकता है रास्ते में आने वाले curves में भी train को slow नहीं करना पड़ेगा इसके speed में थोड़ा ही अंतर आएगा ये बाकि अपनी speed maintain कर सकती है खास बात ये है कि जो driver का coach होता है उसमें थोड़ी सी space driver के लिए होगी बाकि जो space होता है उसमें passengers accommodate किये जा सकते हैं चलिए तो उन features के बारे में बात करते हैं जो इस train को world class बनाते हैं train के coach में AC का distribution काफी अच्छा होगा train complete wifi होगी train में LED TVs होगी लोगों के entertainment के लिए train के toilet में sensor लगे होंगे zero discharge vacuum based toilets होंगे train GPS enabled है train में automatic plug type door है और high speed में होने के बावजू train में brakes लगाया जा सकते हैं उनकी brakes से special बात यह है कि इसमें regenerative braking को use किया गया है electrical signal द्वारा train में brakes apply किये जाएंगे brakes apply करने के समय जो energy produce होगी उसी energy को braking में use किया जाएगा इसी लिए इसे regenerative braking भी कहा जाता है और इसे काफी energy save की जा सकती है train की जो design है उसे aerodynamic structure दिया जाएगा जिसे आप curved या trimmed भी कह सकते हैं ताकि train के high speed moment में train को air resistance ना feel करनी पड़े train को इसके route में 160 kmph से उपर चलाने की संभावना है और हो सकता है पहली train 18 हमारी नई दिल्ली भुपाल शताबदी को replace करे train में एसी first class होगा जो की 2 into 2 seats के तौर पे बना होगा train में normal chair car भी होंगे जो 3 into 2 की तौर पे बने होंगे दोस्तों जो train 20 भारत में आने वाली है उसे 2020 में launch करने की संभावना है ये train राजधानी trains और long distance trains को replace करने के लिए बनाई जाएगी ये भी एक high speed train होगी इसमें sleeper coaches अवलेबल होंगे जो की complete AC होंगे train की body aluminium से बनाई जाएगी ताकि train high speed में चल सके और long distance को short time में cover किया जा सके उमीद की जाती है कि train 20 का look भी train 18 जैसा ही होगा डिफरेंस ये होगा कि train 18 day train है जो की complete sitting होगी और जो train 20 होगी वो एक long distance train होगी इसलिए उसमें AC sleeper coaches use किये जाएगे आपको ये वीडियो कैसा लगा आपको ये information कैसी लगी और आगे आप किस topic में वीडियो देखना चाहेंगी ये मुझे comment section में लिख करके जरूर बताईएगा अगर आप जानना चाहते हैं कि trail go train क्या है और ये क्यों भारत में नहीं आई तो इसे भी मुझे comment section में लिख कर जरूर बताईएगा मैं उसमें भी आपके लिए वीडियो जरूर बनाऊंगा इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक share करें ताकि ये information सब तक पहुँँच सके और अगर आप हमारे facebook group पो join करना चाहते हैं और लोगों से अपने videos, photos share करना चाहते हैं तो मैंने group का link description में दे दिया है आप उससे हमारे facebook group पो join कर सकते हैं अगर आपने हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें और bell icon को दबाईए ताकि आपको ऐसी latest videos मिलती रहें थैंक्यू फर वाचिंग